स्वागत आपका बरेली द्यात्मेट चैनल में हम पहुंचें इस समय उत्तर परदेश के बरेली जनपद की नगर पाली का आवला में हमारे साथ हैं भारती अंता पार्टी के जिला कोसा अध्यक्ष अनिल कुमार गेरा जी आईए हम सीधे सीधे आपके मुलाकात कराते हैं अनिल कुमार गेरा जी से जैसा कि सर इस समय उत्तर परदेश में भारती अंता पार्टी की दुबारा सरकार बनी है और लगातार आप देख रहे हैं जब चुनाओं के दौर में भी बुल्डोजर के नाम से जो योगी जी हैं बहुती फैमस बहुती प्रसिद्ध हुएते और बुल्डोजर बाबा के नाम से जब से चुनाओं हुआ है बहुती ज़्यादा उनका नाम एक बुल्डोजर बाबा के नाम से फैमस हुआ है और लगातार बरली में भी लगातार कारवाईया हो रही हैं बुल्डोजर से क्या कहेंगे इस पर देखिए हमारी यहां की जो जनता है वो सापा सरकार की जो पिछली गुंड़ाई की सरकार थी दबंगाई की सरकार थी उससे बहुत परिशान थी उन्होंने इस परशानी से निजात पाने के लिए ही हमारी बाचपा सरकार को पिछली बार चैनित किया था उनको बोड दिया था और पूंड महुमत के साथ हमारी सरकार आई थी और आने के बाद उन्होंने गुंड़ाई बिलकुल हमारे उत्तर प्रदेश से बिलकुल दूर हो चुकी थी, बिलकुल खतम हो गई थी जिसको लगता है नहीं था कि यह वो ही प्रदेश है जिसमें कभी आज से पहले गुंड़ाई हुआ करती थी, दिन दाड़े लूट पू में बाज़ा पागी सरकार को बोट दिया और उनी जनता की इच्छा के अनुसार हमारी सरकार इस टेम फिर जो है गुंडों के खिलाफ, माफियों के खिलाफ, जो हमारे इस परदेश के गरीब जनता है, जिनके उपर अमूमन सपा सरकार के अंदर कबजे हुआ करते थे, उन इज़द लुटा करती थी, उनके साथ छलकानी होती थी, उन सबसे निजाद दिलाते हुए पुना हमारी योगी मानिनी योगी आदितनाद जी की सरकार इस पर कारवाई कर रही है, और ऐसा फिर से महल नजर आ रहा है कि ये उत्तर प्रदेश नहीं, अब ये उत्तम प्रद पार्टी में आप कब से सक्री रूप से काम करते हैं? बन सकेगा और पार्टी हित में पार्टी के साथ चलते हुए पार्टी की रीती नीती को ध्यान में रखते हुए हम हमेशा करते रहेंगे, ये हमारा हमेशा संकल्ब रहेगा और इसी के तैत हम भी चाहते हैं कि हमारी केंदर की सरकार और प्रदेश की सरकार जो भी नीती ले पद के लिए उमीदवार का चेहन क्या प्रक्रिया चली थी तो मैंने आवेदन किया था इस वार भी मेरी यह इच्छा है कि अगर पार्टी हमको इस लाइक समझती है कि मैं जनता की सेवा अपना जो भी मेरा अब तक का इस जीवन का अनुभव है और जो मेरी कारेक उशलता है उसको ध्यान में रखते हुए अगर पार्टी मुझे फिर से यहां अगर मुझे फिर मौका देती है अगर चेहरमेन पद के लिए तो मैं जरूरी आवला को सुधारने के लिए एक नया आवला बनाने के लिए जैसे कि हमारे माननी है मोदी जी का सपना नया भारत बनाने का ह हमारे माननी है योगी जी का सपना नया उत्तर प्रदेश बनाने का है तो मेरा भी एक सपना है कि मैं एक नया आवला इस यहां की जंता को पेश करके उनको नया आवला बना करके उनको दिखा करके दिखाने की कोशिश करूगा जैसा कि सर आप भारती इंता पार्टी के पिछली वार भी आपे दिख रहें और इस वार भी आप का कहना है कि पार्टी अगर टिकेट देती है तो निश्चिती आप चुनाओ के लिए पूरी लगन से लगे हुए हैं तो सर जैसा कि आपके लिए पार्टी द्वारा करकें सिन promotes आप और होंगे तो आज भी आपको आवला वैसा ही दिकता है जो आज से 25 साल पहले था हमने जब आए खोली बच्चमन में हो समाला उसka बाद भी हमको आवला वैसा दिखता है और एम्टन की जंता का और यहाँ पीडि आ रही है यह तरह से नए इतने आवाम में डलती जा रही है हर नए तवर तरीके के साथ जीना चाहती है और हर वो सुवदाय लेना चाहती है जो आसपास और शहरों में और कस्मों में उपलफ़ है लेकिन हमारा दुर्भाग है कि वो चीज हम हमारे यहां जो भी चेर्मेन रहे वो इस चीज़ को नहीं प्रयास कर पाए कि नया कुछ दे पाए अभी आवला में करने को इतना कुछ है केवल शहर की जिम्मेदारी को शहर का नया रूप देने की जिम्मेदारी शहर के चेर्मेन की होती है और वो तभी संबाव है अगर चेर्मेन उसमें जितो और उसके अंदर कुछ करने की कला हो और उसको इसको करने का अनभव हो वही इस आवला को बहुत कुछ कर सकता है जबकि आवला एक एत्यासिक नगरी है और यह एक राजदानी भी रह चुकी है और अफसोस हमारा है इस बात का है कि इतना सबकुछ होने के बावजूद आवला आज भी पिछड़ा हुआ लगता है, हमारे यहां से अगर कोई बेटी बाहर जाती है बया करके, तो वहां के सत्राल में उसको यह जरूर सुनना पड़ता है, कि आपके आवला में है क्या अगर किसी बेटी ने यहां बयाने के लिए आना होता है, किसी परिवार में आत समय हो तो मैं अगर मैं बाहर निकलू तो एक अच्छा रमणी कोना चीए वो चीज यहां पर नहीं है बहुत कुछ करने की जरुवत है मैं कोशिस करूँगा अगर मौका मिलता है पार्टी की तरफ से तो मैं आवला को नया आवला बना करके बनाने की पूरी कोशिस में कि रहे हैं चिनांव में बहुत बड़ी तैयारी होती है नलगरपाल का कि क्या तैयारी है है नहीं से सकंटन डियुन में कारे कर रहा हूं और मुझे दो साल से सब्सक्राइब के पदभर मैं इसे पहले भी कई च Tirशनाओ मां लड़ा चुका हूँ और मुझे क्या क्या सुभधा है आवला में कहने को तो आवला में बहुत कुछ करने को है अभी वाके में अगर देखा जाते को अभी कुछ हुआ ही नहीं है बहुत कुछ करना है उसके लिए मैंने पूरा रोड मैप मेरा तयार है मिरको बस इंतिजार है पार्टी का ने स्थेम हमारी गेंद्र की सरकार प्रदेश की सरकार में चाहती है कि हर जन को गरीब से गरीब और नीचे से नीचे इस तरखे ग्यक्ति को मूल सुवदाएं जो देना चाहती है सरकार वो मिले ओर उसको ले और अगर किसी प्रकार से उनको किसी प्रकार की अवसिवदा हो या जानकारी का अभाव हो तो हमारे पार्टी के सारे समर्पित और सिवा भाव से बहली पूरी तरह से मेचोड कारे करता हैं। से संपर्ग लेकर उन से साहिता लेकर के हमारी केंद्र की और प्रदेश की जो नीती हैं जो सुविदाएं हम देना चाहरी है सरकार हैं उसको लेने की कोशिश करें और एक अच्छे मावल में अपना जीवन विथीद करें मैं यही हमारी सभी जनता से मेरी अपील है और यह भारती अंता पार्टी आउला जिलेकर जिला कोशा अध्यक्ष अनिल कुमार गेराजी लगातार ऐसे प्तरिश्चित लोगों से मलवाते रहेंगे बने रहें रहें बरेली देहातें